विजनौर के थाना कोतवाली शहर शेत्र गाउं धोकपुर में पुरानी रंचिश को लेकर गाउं के रहने वाले वीर सिंग और उसके भतीचुई अंकुर की दिन्दिहारी गोडी मार कर हत्या कर दी गई इस मामले की प्रकाश में आने के बाद पता चला कि वीर सिंग और अंकुर सहीद एक व्यक्ती दो साल पहले हत्या के मामले में जेल में बंद थे अभी हाल फिलाल में ही वीर सिंग और उसका बतीजों को जेल से चुट कराये थे जबकि इस हत्या में श्वामिल तीसरा व्यक्तिया भी जेल में बंद है इस हत्या को लेकर गाउं के एक परिवार के लोगों ने जब चाच और भतीजे को देखा जो की ट्रेक्टर से घर लोट रहे थे तो उनकी दिन दिहाडे गोली मार कर हत्या कर दिया और मौके से फरार हो गए पुलिस ने मृतक परिजनों की तहरीर के अधार पर हत्या आरोपियों के खिलाफ मुगतमा दर्ज कर लिया है और उनकी तलाश की जा रही है इस घटना को लेकर एसपी डॉक्टर धर्णवीर सिंग ने बताए कि चरचार के मामली को लेकर गाउं में दो साल पहले 15 अगस को एक हत्या होई थी इस हत्या में वीर सिंग उसका बतीजा अंकुर और उनका एक साथी जिल में बन था अभी हाल फिलाल में ही वीर सिंग उसक झाल